बात करें कि जैसा कि आपने बताया कि गेहूं और दूध से भी एलर्जी होती है, तो ऐसा लोग क्या कर सकते हैं कि वो गेहूं की जैसे तो रोटियां लोग खाते हैं, तो वो ऐसा क्या करें कि उनकी एलर्जी ठीक हो सके और ताकि ये लोग गेहूं की आज जैसे रोटियों का सेवन कर सकें?
गेहूं की एलर्जी का मैंने जिक्र इसीलिए किया क्योंकि इसका एक बहुत विशेष अलग परिभाषित योगदान है हमारे शरीर में। गेहूं की रिएक्शन या गेहूं की एलर्जी जिसे होती है, उनको गेहूं सूट करना या उनको गेहूं बर्दाश्त होना शरीर में बंद हो जाता है। ऐसे परिस्थिति में उनका पेट खराब रहना, पेट में दर्द होना, तकलीफ होना इत्यादि होती है। तो बहुत लंबे समय के लिए उनको गेहूं का सेवन बिल्कुल बंद करा दिया जाता है। और ऐसा भी देखा गया है कि वो व्यक्ति शायद बहुत लंबे समय तक जीवन में गेहूं और गेहूं से बने पदार्थों का सेवन नहीं कर पाते हैं। गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट यानी पेट से संबंधित जो विशेषज्ञ होते हैं, एलर्जी के विशेषज्ञ होते हैं, उनसे लंबे समय तक संपर्क के बाद ये डायग्नोसिस बन पाती है कि इनको Wheat इंटॉलरेंस यानी गेहूं बर्दाश्त करने की शक्ति शरीर में नहीं है। दूसरी चीज़, अंडा एवं मछली नॉन वेजिटेरियन फूड में, इसके अलावा सहजन सब्जी में और फलों में जैसे पाइनएप्पल है, एप्पल है, संतरे हैं, मौसम्बी हैं, इन सब के इस्तेमाल से भी देखा गया है कि अचानक सर्दी छींक होना, खुजली होना, दाने निकलना, चकत्ते निकलना इत्यादि होता है।
तो जैसा कि आपने बताया कि मिल्क प्रोडक्ट्स हो या फिर मछली हो या फिर कई तरह की चीज़ें, तो ऐसा क्यों होता है कि इन लोगों को ये जैसे ये सब एम एलर्जी से जो Food Allergy से जो पीड़ित है उनके साथ ऐसा क्या हो जाता है कि वो इसकी चपेट में आ जाते हैं और ये सब इन सब की इन जैसे आपने गेहूं की जिक्र किया, मिल्क प्रोडक्ट्स का बताया, तो ये छूट जाता है।
इसमें देखिए, ये थोड़ा सा विस्तृत विषय है। एक प्रकार के प्रोटीन्स होते हैं या हमारे शरीर में जो इम्यूनोग्लोबुलिन्स होती हैं या शरीर की जो बनावटी इकाइयाँ होती हैं उनमें किसी चीज़ की कमी होती है जिसके चलते इस प्रकार की परिस्थिति उत्पन्न होती है कि आप गेहूं बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। दूसरा, milk and milk product intolerance यानी दूध एवं दूध से निर्मित पदार्थ बर्दाश्त नहीं होते हैं। ऐसा बहुत बार होता है, बच्चों में भी होता है। उनके लिए सोया मिल्क नाम का एक वैकल्पिक व्यवस्था है कि उसका लोग इस्तेमाल करते हैं। बारह, चौदह या अट्ठारह वर्ष की उम्र होते होते धीरे धीरे शरीर की प्रतिरोधक शक्ति अपनी जब बनती है तो वह इस समस्या से निजात पा जाते हैं। पता अचानक चलता है, एक दिन पता चलेगा कि शायद किसी बच्चे ने चॉकलेट खाया और उसको पेट दर्द नहीं हुआ या उतना प्रॉब्लम नहीं हुआ, बर्थडे पार्टी है, केक का इस्तेमाल किया, उल्टी या पेट दर्द नहीं हुआ, तब पता चलता है कि तकलीफ़ पहले से कम हो गई। जहाँ तक वयस्कों का सवाल है, उनमें बहुत बार ऐसा होता है अंडा खाने के बाद, मछली खाने के बाद, सहजन की सब्जी खाने के बाद, पाइनएप्पल के, के इस्तेमाल के बाद, या कुछ और चीज़ों के दाल हैं, कुछ प्रकार के दाल हैं जिनसे रिएक्शन होता है। और इसके अलावा किसी किसी को चावल से होता है, काफ़ी पेट फूल जाता है, दर्द होता है। तो अलग अलग प्रकार की जिन जिन चीज़ों से आपको एलर्जी होती है उनका एक ही मूलभूत कारण आप समझ सकते हैं कि आपके शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बनाने वाली इकाई जो होती है, सेल्स जिसे हम बोलते हैं, उनमें कुछ कमी होती है जिसके चलते ये समस्या आ आ जाती है।